आज की जो हमारी रेसिपी है वो बिल्कुल हटके है। ऐसी रेसिपी के बारे में ना तो आपने कभी सुना होगा ना ही कभी देखा होगा, और जब देखा ही नहीं होगा तो खाया कैसे होगा। आज मैं आपको बता रहा हूं ब्लैक इडली के बारे में। ऐसी रेसिपीज को कहा जाता है फ्यूजन रेसिपीज। ये इडली देख रहे हैं आप, आपने हरी इडली देखी होगी, सफ़ेद जो हम घर में हमेशा बनाते हैं, और लाल इडली, इसके अलावा ऑरेंज इडली, लेकिन ये काली इडली कभी देखी है क्या आपने? मुझे पता है आप लोगों ने नहीं देखी होगी। इसको आप देखिए, एकदम वही है जो हम घर पे बनाते हैं, बस अलग इसमें एक ही चीज़ है, वो आपको मैं बाद में बताऊंगा। स्पंज देख रहे हैं आप, ये चॉकलेट भी नहीं है, ये गलती मत करना कि ये चॉकलेट की इडली है, वो भी नहीं है। मैं आपको स्पंज दिखाता हूँ इसका कितना है। वो सेम इडली वाला है, ये देखिए सेम इडली है, सेम इडली। सुन लिया ना आपने, अब इसे बना के दिखाता हूं। और इसके बारे में एक और बात बता दूं, ये काफी हेल्दी भी है। इसमें क्या क्या जाएगा वो तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन पहले देख लेते हैं ये बनेगी कैसे। एक बाउल के अंदर एक बड़ा कप ले लीजिए, उसमें भर के डाल दीजिए सूजी। हम बना रहे हैं इसे तकरीबन चार लोगों के लिए, इसलिए हमने ली है एक बड़ा कप सूजी। सूजी डालने के बाद आपको इसके अंदर एक टीस्पून नमक डालना है। अगर आप इसे कम करना चाहते हैं तो कम कर लीजिए, अगर इसके अलावा ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। नमक के बाद डालना है आपको दही। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप मेरी तरह छाछ का भी यूज कर सकते हैं। अगर आप दही डाल रहे हैं तो एक कप दही लेना है, उसके अंदर आधा कप पानी डाल के डालना है, और अगर छाछ ले रहे हैं तो डेढ़ कप ही आपको छाछ डालना है। उसके बाद इसे अच्छे से आपको मिक्स करना है विस्कर की मदद से, ताकि इसके अंदर लम्स ना पड़ जाएं। लम्स अगर पड़ गए तो आपकी इडली अच्छे से नहीं बनेगी, तो इस चीज का ध्यान जरूर रखिएगा। सारे लम्स हटाने के बाद और यही कंसिस्टेंसी आने के बाद इसे आप ढक के रख लीजिए दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद जब आप इसे हटाएंगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। अगर ज्यादा गाढ़ा हो गया है तो आधा कप दही या फिर आधा कप आप इसके अंदर छाछ और मिला सकते हैं। फिर अच्छे से एक बार मिक्स कर लीजिएगा।
अब देखिए जैसे हम घर में इडली बनाते हैं ना, सेम वही सांचा चाहिए आपको इसे भी बनाने के लिए।
तो जब हमने स्टार्टिंग वाली कंसिस्टेंसी देखी थी ना, सेम वही कंसिस्टेंसी वापस आ जाएगी। इस सांचे के अंदर पानी भी आपको उतना ही डालना है जो आप अपनी रेसिपी से घर में बनाते हैं ना इडली, सेम उतना का उतना। फिर इसे ढक के गर्म होने दीजिए। अब देखिए ये है मेन इंग्रेडिएंट जो काला करेगा आपकी रेसिपी को। जिसको जिसको समझ में आ गया है तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकता है, और जिसको नहीं आया है वो भी मुझसे पूछ सकता है। अब जिनको नहीं पता वो तो ठीक है, पूछ लीजिएगा। और जिनको पता है उनके लिए एक और सवाल कि ये पाउडर बनता कैसे है, वो तो आपको मुझे सर्च करके बताना ही पड़ेगा कमेंट बॉक्स में। ये पाउडर आपको ज्यादा नहीं डालना है, दो टीस्पून बस बहुत है। अच्छे से मिक्स करिए। फिर आप देखिए कि आपका जो सांचा है ना इडली वाला, वो गर्म हुआ कि नहीं हुआ। वो जैसे ही गर्म हो जाए, इस बैटर के अंदर जो इडली का है ना, उसके अंदर आप इनो डालिए ताकि आपकी इडली ना तुरंत फूल जाएगी। इस रेसिपी को आप ब्रेकफास्ट में आसानी से बना सकते हैं, एकदम यूनिक भी है और एकदम टाइम कंज्यूमिंग भी, बहुत ही कम समय में बन जाती है ये। इनो डाल दिया आपने, फिर अच्छे से एक बार इसे मिक्स कर दिया और बस फिनिश। अब आपको सांचा लेना है इडली वाला, उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देना है ताकि इडली आपके नीचे चिपके ना। अब धीरे धीरे करके सांचों के अंदर इडली का बैटर भरते जाइए। यहां तक आपको अगर कुछ भी समझ में नहीं आया है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। इसके अलावा और भी पाँच सौ से छह सौ रेसिपीज और है, अगर आप चाहें तो उन्हें भी ट्राई कर सकते हैं। सांचों में इडली का बैटर भर दिया है हमने और डाल दिया है इसे इडली के सांचे पे। अब इसे आपको क्या करना है, कवर करना है और इसको स्टीम होने के लिए छोड़ देना है। तकरीबन दस मिनट लगेंगे आपकी इडली को रेडी होने में। दस मिनट बाद फिर आप मुझे बताइएगा कि ये इडली कैसी लग रही है। ये देखिए, है ना एकदम काली काली इडली। ये एक ऐसी इडली है जिसे कभी नजर नहीं लगेगी, एकदम सुपर सॉफ्ट, एकदम स्पंजी, ऐसी इडली जो आपने कभी नहीं खाई होगी। इसे आप सांभर के साथ भी खा सकते हैं और मसाला इडली बना के भी खा सकते हैं, दोनों ही बहुत ही अच्छी लगेंगी। जब भी आप इडली को सांचे में से निकालें ना, तो पहले पांच मिनट उसे ठंडा होने दीजिए। एक बार जब वो ठंडा हो जाएगा तब वो आसानी से निकल जाएगा, जैसे अभी मैंने किया है। देखिए ठंडा होने दिया। अब देखिए एक स्पून लीजिए, आराम से चारों तरफ घुमाइए और आपकी इडली पूरी की पूरी बाहर आ जाएगी। अब देखिए जादू सफेद इडली को काले बनाने का। अब मैं आपको बता देता हूं कि मैंने दरअसल इसके अंदर डाला क्या था। मैंने इसमें डाला था एक्टिवेटेड चारकोल पाउडर। ये मदद करता है आपके लोअर कोलेस्ट्रॉल लेवल करने के अंदर। उसके अलावा ये आपकी इंप्रूव करता है किडनी फंक्शंस। ये तो खाने के साथ दांतों में लगाएंगे तो सुनहरे चमकेंगे आपके दांत, और अगर मुंह पे लगाएंगे इस पाउडर का लेप तो गोरे हो जाएंगे। है ना शानदार? खा भी सकते हो, लगा भी सकते हो और ब्रश भी कर सकते हो इसके साथ। तो चलिए आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में।